वो कमेडियन जिसने 200 से ज्यादा फिल्मे की लेकिन 79 साल के उम्र में उन्हें काम मिलना क्यों मुश्किल हो गया? आखिर क्यों एक फिल्मों के लिए तरस रहे हैं कमेडियन एक्टर हम बात कर रहे हैं कमेडी की मशूर एक्टर तीकू तलसानिया की हिंदी सिनेमा में वैसे तो कई कमीडियन्स हैं जिन्होंने दर्शकों को अपने पंचिस पर हसा हसा कर लोट पोट किया है पर इन में से कुछ ऐसे हैं जिनकी पहचान और नाम दोनों आडियन्स के दिल में घर कर गई हैं टीकू तलसान या उन्हीं में से एक कमेडियन है, अंदाज अपना अपना और एक कुली नंबर वन में अपने कामेडी से, फिल्म में चार चांद लगाने वाले टीकू आज के वक्त में जॉबलेस हो गए है, दोसों से ज्यादा फिल्में इन्होंने अपने करियर में की है, पर अभी वक्त ऐसा चल रहा है कि इन्हें काम तक नहीं मिल पाय रहा है, औडिशन्स तो दे रहे हैं लेकिन लगतार रिजेक्शन फेस करना पड़ रहा है, बता दे कि ठीकू ने एक इंटर्व्यू में अपना ये दर्द बया किया है, एक्टर का कहना है कि फिल्मेडा स्ट्री जितनी तेजी से आगे बढ़ रही है, वो उसमें समाने की कोशिश कर रहे हैं, उसे स्विकार करने की कोशिश कर रहे हैं, एक इंटर्वियू में बाचीत के दोराद टीकू ने बताया कि समय में थोड़ा जॉबलेस हूँ अच्छे रूल्स पाने के लिए आउडिशन दे रहा हूँ लेकिन कुछ हाथ नहीं लग पा रहा है मैं दरसल गुजराती हूँ और पिछले कई सालों से मैं गुजराती थेटर में एक्टिव हूँ बलकि ये कहना सही हुगा कि मैंने अपने करियर की शुरुवात गुजराती प्ले करके ही की थी आज की वक्त में अगर कोई काम मेरे पास आता है तो मैं उसे मना नहीं करता उसके साथ साथ आगे बढ़ने की सोचता हूँ पछले कुछ वक्त से मेरे पास काम नहीं आ रहा है मेरे लिए खुद के लिए काम ढूड़ना काफे मुश्किल होता जा रहा है मैं फिल्मों से ये टीवी से दूर नहीं हुआ हूँ बस एक वो रोल ढून रहा हूँ जिसमें मैं फिट हो सकूँ जो रोल मुझे फिट हो सके मुझे काम करना पसंद है मैंने कोई रिटार्मेंट नहीं ली है पर रोल तो मिलना चाहिए ना कोई रोल है ही नहीं मेरे लिए, इस तरहां मैं बताओ कैसे सर्वाइब भी कर पाऊंगा, अगर कोई रोल मुझे लंबे वक्त तक आफर नहीं हुआ तो, ठीक उन्हें ये भी बताया कि काम के बारे में मुझे रोज बता चल रहा है, मेरे एक टीम है जो मुझे स्क्रिप्ट् मैं देख रहा हूं कि पिछले कुछ वक्त में, इंडस्ट्री में काफी बदलाव आया है, वक्त बदल चुका है, मुझे शांत रहने के जरूरत भी ज्यादा है, कोविड-19 के बाद तो चीज़े डिस्टरब हो गई हैं, लोग ज्यादा शाप और प्रग्रेसिव हो गए है काम को लेकर लोगों का नजरिया बदल गया है, और अप्रोच भी, मैं इंतजार कर रहा हूं कि मुझे काम के लिए कॉल करे, मैं भी लोगों और फिल्मेकर्स के पास फोन करके या फिर इमेल करके भीज रहा हूं, कि मैं काम हून रहा हूं, मुझे कास्ट करे, अगर कोई अ जांता नहीं बोल राधा बोल अंदाज अपना अपना और इश्क जैसे कई फिल्में हैं जिन में उन्होंने अपनी कमेडी से फिल्म में जान डाल दी थी उनके कमेडियन रूल्स को देखकर फैन से हस-हस कर लोट-पोट हो जाया करते हैं लेकिन 79 साल की उमर में टीकू के सित